नमस्कार आप सभी परसिक्छुओ का साइं कॉलेज अफ टीचर स्टेनी उनामा के इस ऑनलाइन क्लास में स्वागत है आज चे क्लास में हम बात करेंगे विजेड प्रतामबर्स के पेपर कोड एपी सी दो के यूनिट दो से जोनिट दो में आप सभी को पाढ़ना है ड्रामा एन आट और ड्रामा एन आट के आठ वाले सेक्षन के ताथ आज हम बात करेंगे भारतिये चित्र कला के बारे में यानि कि इंडियन पेंटिंग के बारे में आज ये कलास में आज के वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं बात करने वाले हैं जब हम भारतिय चित्कला की बात करते हैं, तो कुछ परमुख बिंदू को हम बात करेंगे, ताकि हम भारतिय चित्कला को बाकि जो अन्य देशों की कला है, उससे कैसे हम अलग कर सकते हैं, कैसे उससे समझ सकते हैं, तो सबसे पाल है, आप नोट्स बना रहे हैं, वीडियो से तो हेडिंग दीजिए भारतिय चित्रकला है, इंग्लिस में आप लिखेंगे इंडियान पेंटिंग, इंडियान पेंटिंग में आप समय को लिखना है कि सौंधर्य को ब्यक्त करने के विभीन माध्यामों का पड़ियोग मानो पीर ही दर पीर ही करता चला आया है, और इस माध्याम में कला एक सर्वस्रिष्ट माध्याम है, इंसान की इच्छा क्या होती है, एक मानो की इच्छा होती है, जो उसका सौंधर्य है, जो खुबसूर्ती है, या उसके मन में जो भाव उत्पन हो रहे है, उसको प्रश्टूत करता रहे है, और मन के भावो को, यानि की स सुन्धर्ता को सुन्दौर्य को ब्यक्त करने का सबसे यदि कोई बर्याम आध्याम आए तो वह एक कला है कला की प्रश्टोदिक छेत में हम भारत की बात करें तो भारत अत्यांत सम्रीद एवां बैभा और साली रहा है यदि आप पुराने जब आने देखेंगे पहले की कला किर्टिया देखते हैं हम मंदीर देखते हैं तो हम आज भी दंग रहा जाते हैं कैसे उस समय के कलाकारों के द्वारा उतनी बेहतरीन पेंटिंगे और नाकासिदाल मुर्तिया और मंदीरे बनाई गई है जो कि आज के समय में भी बनाना साहिब संभव नहीं है भारत आपका जो है कला और संस्कृति की डिश्टि से ना केवल राष्ट्रिय अपीतु अंतराष्ट्रिय इस्तर पर भी विशेज भी बनाए हुए है बर्तमान की अदिया आप बात करेंगे तो भारत का जो इस्तर है यानि भारत का जो लेबल है लेबल है, खासकर करके कला एवां संस्कृति की डिश्नी से तो राष्टिये लेबल पर लेभल केसाइए नेश्टन लेभल के साँच इंटरनेश्टन लेभल पर भी इसकी अपनी Nic Key जभी बनी होई है क्या कि इसके साथ-साथ जो है देश को बिरासत में मिली हमें कला क्या है हमें कला अपनी बिरासत में मिली हमाए पुर्वजों के द्वारा हमें इतनी बहतरीन कलाकृतिया प्राप्त हुई है तो आप लिखेंगे इसमें कि देश इसको बिरासत में मिली सहेतिक, पुरा तात्रीक, लोक संस्कृति एवं कलाव को और अधिक परभावी एवं समाने जन तक पहुंचाने में तथा उन्हें जीवंत बनाई रखने की स्वतांतरता को परक्रार रखने में आपके भारत की कला एवं संस्कृति विभाव यानि की आट एन कल्चर डिपार्टमेंट का भी बहुत ही बरा युगदान है यदि भारत में या परतेक राजेर में आप देखते होंगे कला एवं संस्कृति विभाव होता है जो कि उस राजे की उच्छेत्र की उस देश की कला एवं संस्कृति की विरासत को संभाल कर रखता है और सब लोगों तक पहुचाने का काम करता है तो हम करते हैं कि भारत की जो कला है उसलेते भी भाग है आर्ट एन कल्चर डिपार्टमेंट है उसका बहुत ही बरा युगदान है हमारे देश की कला को संजोई रखने में उसे आगे बढ़ाने में तो चुकि आपका टॉपिक बात करते हैं इसकी फिसेष्टाओं पर देखते हैं पता चलता है कि भारत के अन्य देशों की कलां से बीहन है यहीं है बात आपके आन्य देश ने ुस से बातम वीजह है कुछ तो ब्हुत ही बीहनता है और कुछ बिसेष्टाएं भी है जो वही बिसेष्टाएं और वही घिंताएं जो है भारत को अने देशों की कला से अलग कर देती है अब वो बिसेष्टाएं कौन-कौन से है उसके बारे में हम एक-एक करके भाग करते हैं चर्चा करते हैं चोकि बिसेष्टाओं की सुची त अगर हम सभी की बात करेंगे तो साइथ एक वीडियो में वो संभों नहीं हो पाइगा है इसलिए हमने इस वीडियो को दो भागवें बनाया है आज के वीडियो में हम पांच बिंदों बात करेंगे और बाकी जो बिंदू है उसके बारे में हम अगले वीडियों बात करेंगे तो पहली यदी बिसेष्था कि हम बात करते हैं जो कि पहुत ही महतों पूर्ण है कि यानि इसका हिंदी होता है धार्मिकता एव़ं अद्यात्मिकता यह भारतीय चितकला की सबसे बरी बिसेष्था है या करा सकते हैं कि यह जो रिलिजिविलिजियेश लिटी एड ऐस्पर शुलिटी जो है यानि कि धार्मित्ता और अध्यावित्ता जो है लगब़ परतेक देश की कला में हमें देखने को मिलता है क्योंकि बिश्वव की सभी कलाओं का यदि जनम की बात की आती है तो उसका ज देखेंगे कि अधर जो है धरं के साथ कला का साम अभेस करके उसके बाद और उसका सबसे बढ़ीया उदाहरन आपका अजन्ता की गुफाइं अजन्ता की गुफाओं में जो है भूद घिच्छू के द्वारा पेंटिंगों का निर्मान किया गया है, गुफाओं का निर्मान गयाती थी सक्यायदान था धरम का परचार परसार करना को सबस्वेर्वेस कि अपने धरम का परचार परसार करने के लिए कला का सहयोग लिया और उन सब साथ कळा निरंतर चलते रहे, 기äischen कला का कोई अपना धर्म नहीं है, वो जिस धर्म मेर्म क्ला अउसी धर्म की होकर आ गए, जैनों के जैन धर्म के साथ के खियक जेए तो जैन धर्म के अनवायों ने पेंटिंगों का निर्मान किया चित्रों का निर्मान किया आप देखते हैं मितिहाश परहें तो उसनों वनन मिस Совाथ है जो अपरभार्पस पेंटिंग से हुथिए आ consumo क्यों ये जैन कि चृतकारों ने मिनीच्र पेंटिंग के शुरुबात की तो हम यह देख पा रहे हैं कि कला जो है धरम के साथ निरंतर आगे बढ़ती रहती है क्योंकि कला के उद्भाव में धरम का भी बहुत बड़ा युगदान होता है धरम नहीं जो है कला के माध्यम से अपनी धार्मिक मन्यताओं को जन जन तक पहुंचाया है औ हम बात करेंगे अपके बहुत ही परशित्चित्रकार थे जिनका नाम था राजा रभी बर्मा उन्होंने क्या कि अब हिंदू देविद्योताओं की जो छविया आज हम अपने घरों में कलेंडर के रूप में देखते हैं उसका निर्मान सुरा पर्था राजा रभी बर्मा के द्वार किया गया था यानि कि हम देख पा रहे हैं कि धरम के साथ कला का जो है निरंतर विकास होते गया है धरम ने क्या किया अपना परचार परसार करने के लिए अपना प्रोपगंडा के लिए कला का सहरा लिया और कला ने क्या कि धरम का भरबूर सांदिया और धरम और डोनों एक सातल कर जो उनकी धार्मिक मानियताय थी उन्हानियताओं को जन जन तक पहुचाने के लिए सभी लोगों के भीच बातने के लिए करा घा थी आगया बहुंति यारी इंधी click क्रास और हैं तो आग्या सकते हैं इसका स्वरूप इंधुई प्रकृति से अंकन भारतिय चित्कला की ये दूसरी विशेष्टा है इसमें कहाता है कि भारतिय चित्कला में मनुस्य के सौभाव या अंतह गरन को गहराई तथा पूनता से दिखाने का बहुत ही महतो है यानि कि जो मनुस्य के जो अंदर जो फिलिंग है जो सौभाव है जो चेहरे का जो इंप्रेशन आपके जो भाव होता है उसको जो है पौकृत ही खुबसूर्ती के सांद दिखाया गया है हम उदाहन के तोर पर अजन्ता की यदि हम चित्रावलियों को देखे तो उसमें जंगल, प्रवत, प्रकृती, सरोवर, रंगमहल तथा कथा के पात्र सभी को एक साथ एक ही दिर्शे में दिखाया गया है इसी पकार अजन्ता की गुफाव में एक चित्र बना जिसका नाम है पदम पानी के चित्र, उसमें आप देखेंगे कुछी रिखाव के द्वारा गौतम बुद्र के पिचार, उनकी मुद्रा का जो अंकन हुआ है, वो बहुत ही दर्शनी है इस वीडियो के थामदेल में जो पेंटिंग मैंने यूज किया है, वो अजन्ता की गुफाव से लिया गया है, जन्ता की गुफाव में एक परशित चित्र है, गुफा संक्या एक में चित्र है, जिसका नाम है पदम पानी के चित्र, उसी पदम पानी के चित्र को इस वीड दर्शनी और यह सबसे बरी पीसेश्ता आपके इंडियन प्रिंटिंग यानि कि भारतिय चितकला के जो कि हमें बाकी देशों की कला में यह सा उंकन देखने को नहीं मिलता है अब उस पेंट्टी को गौर से देखेंगे तो आप उसमें बहुत ही समझ पाएंगे देखेंगे जो चेहरे का भाव है थात में कमा लिए हुए है तो एक बहुत ही मनोरम सा धन्स है और उसके साथ बैग्राउंड है जो पिर्शे का पाट है उसमें भी बहुत सारे जानवरों का भूट उसंत्साफ्तियों काभी की वहुता किया गया है तो आहिए तीस भी सेथा की बागत ले हैं कि वह इसला इमेजिनेसं नहीं कि कलपना सोच करके बनाना भाड़तिय चित्कला की परमुक भी सेहन्ता है यानि कि कल पना कीочно पर याप पर सकते हैं कि भारतिये चित्र कला का विकास हुआ पुना हम आपके उसी पदम पानी चित्र का उजामपद में आज आएंगे आप उस चित्र में गौट एदिकिये होंगे नहीं किया होंगे तो पुना वीडियो को पाउज करके आप इसका थमल देखे वीडियो का जो पदम पाणी भगवान गूत करें उसके पीछे का भेग्राउंड पाउड है आप उसने देखेंगे we को कि पर नेकि सोंच करके इम चित्रों का निल्मान हुए मौन किया घ्जां पीशता है धाया त्यक्ति तो हमें बहुत दिखाई था भारतिय चित क्लामें और वह एकिसमे अदर्स वाधिता का हमें उचित एर्षतान दिखाई देता है ऐसे भी यदि कहा जाए तो भारतिय कलकारों का मान दो सब धयान पर एक कलपना यानि के जद पारतिया ज offers जो मेरे सामने सक्षा दिखाई देया रहा है को समय है ये ऊऔर थार्थ रंकन का मतलब यह हुआ जैसे आप सभी कहते हैं कि मेरा फोटो बना दीजिए तो हम आपका खुबहु एक तस्वीर बनाते हैं तो उसे कहते हैं यह थार्थ चित्रन यानि कि जैसा वश्तु दिख रहा है उसे ही हम चित्रों का निर्मान करें यह होता यह थार्थ चि बने हैं उसमें हमें ठाट चित्रन बहुत कम रहे इस कालपना करके इसंतर करें आय। निर्मान किया है ऑग आते हैं जाता कफ़ा पहले भी आपको बता चुके हैं वीडियों में जाता कफ़े हं भगवान फोज की पूर्ब जन्मों की कताएं अजन्त हो जीतनी भी घुबफाई जन्ते तो है आपको याद रखेए लेगा यह जेनल पोहे geflla परिक्षा में breast क्षो स्थाफा पनाई गए गया, कुछ गुफाइं चाहिते हैं और कुछ गुफाइं जो हैं आपके बिहार रुफाओ के क्या क्या है नम्मरी कर दिया गया एक से लेकर 30 तक नम्मर दिर जागे आपके यह जा रखने के लिए, इसे उसमें आपके नव, दस, उननीश, छफिस और दीस इतना हुआ पांच हुआ है यह पांच जो है आपका चैत्य गुआ है और बागी जो पचीस गुफाएं है वो आपके विहार है यहां दखेंगे 9 10 19 36 और तीस यह नम्मर है यह चुकि हम लोग पढ़ने के सुग्दा के लिए इसमर्ण के लिए पढ़ने गुफा को ए इतने गुफाएं य्हार गुफा करते हैं इसमें अजंटा में जहरसके नकर क्प्रकल के रुख्फाएं के लिए जहांता क्रश्त होती है जिसमें भगवान गूद्ध कह पुर्व जन्वों की कात्राव का मनोरह अंकन हमें देखने को पराप्थ होता प्रतिकात्मक्ता इंदियान पेंटिंटिंग की चौथी पिसहस्ता रही है जाने कि हम सेम्बल की रूप में भी प्रतिकात्मक्त में भी चीजों का निर्मान करते हैं प्रतिकात्मक्ता में निहेता है प्रतिक जो है कला की भासा होती है संकेतिक एवं कलात्मक्त दोनों प्रतिकों का सरवाधिक महत्तों रहा है जैसे कि आप अप्रतिक परहेंदे जाता है इकला के बारें परहेंदे आमें दिखाई देता है कि कई जगा जो है भगवान पुद्ध का सरशरीर अंकन ना करके कुछ स्यंबॉलिक या पर्थिक चिनु का पर्योग किया गया है सफेध हाती का अंकन किया गया है कंबल के पुष्प का अंकन किया गया है पीपल के पेर कांकन किया आता है यह क्या है सब एक सेंबॉलिक हैं जो कि भगवान बूद्ध को रिप्रिजेड करते हैं और और बहुत पर्थिक चिन होते हैं जो कि कला में पर्योग किया जाता है अदर्स वादिता, इंडियन पैंटिंग की पांचनी की सेष्टा है, आइडियो निष्टी, यानि की अदर्स वादिता, भारतिय चित्करा जो है, यह थार्त की अपेच्चा, अदर्स में ही विच्चरन करती है, वह संसार में, यह भारतिय चित्करा जो संसार में जैसा देख क्या हुआ है जैसा कि जो बेगती जैसा है कलकार जो है उसे वह वैसा चित्रन नहीं करते हैं बलकि उसे जैसा होना चाहिए वैसा चित्रन करते हैं यानि कि जिसे कि एक चित्रकार जो है एक महा राजा को जब एक कलकार चित्र बनाएगा तो उसे एक अधर्स राजा के रूप में चित्रित करेगा ठीक उसी पाकार जो है भगवान बुद ग्यान देने वाले के रूप में अधर्स बन गया है जब हम भगवान बुद का अंकन करते हैं तो सांत एक सौमय Ses मेता के साथ हल्की जुकी धियान color बनाते हैं जब किसी भगवान का सुछी बनाते हैं तो भगवान का चित मनी परहते हैं हैं लांपर ऊपर निद तो आपको सकते हैं कि अधागय चित्रकार जीए जैसा वेक्ति का सौभाव है उस रूप में उसका अंकन एक चित्रकार के द्वारा किया एक जाता है आज वीडियो में लेइन पेंटिंग के पाँक बीसेफ्ता हैं भी बीसेफ्ताओं के बारे सेनी के बात में सब्कान strawों, अगले वीडियो आमेवादा